स्वागत आपका ब्रेक के बाद लीव ट्रेवल कंसेश्चन यानि ल्टीसी के तेह सरकारी तर्मचारियों को देश में और कुछ निंदार विदेशी शेहरों में आने जाने का किराया मिलता है कौन से ल्टीसी पाके जो आप के लिए रहेंगे सही बता रहे हैं इस साल गर्मियों की छुट्टियां इनके लिए खास हैं खास यूं कि हर चार साल में मनोच को ल्टीसी मिलता है इस साल मनोच के पास परिवार को घुमाने की बड़ी योजना है चुट्टियों का मौसम शुरू होने ही वाला है ऐसे में ज़्यादा तर लोगों ने अभी से अपने छुट्टियां प्लान करना शुरू भी कर दी है एल्टीसी का फायदा उठाने वाले गौर्मेंट इंप्लॉईस के लिए खास तोर से यह ज़्यादा जरूरी हो जाता है कि वो अभी से ही अपने छुट्टियों की प्लानिक शुरू कर दें हमारे साथ इस वक एक ऐसा ही परिवार मौजूद है आए जानते हैं इसे कि किस तरस ये इस बार अपने छुट्टियों की प्लानिक कर रहे है हाँ एकसाइटमेंट तो काफी होता है और हम लोग हमेशा कोई नई जगे प्लान करते हैं जो हम लोग ने नहीं गूमा होता है जिससे कि हम इंडिया में सारी अलग-अलग जगे गूम पाएं कि उसमें अपना प्लान प्लान पड़ता है हम इस डेस्टिनेशन तक जाएंगे ये जगा देखने जाएंगे और उसकी अप्रूवल लेने के बाद हम अपना टिकेट बुक करा लें और जर्नी जब कंप्लीट हो जाए उस जगा से वापस आ जाएं तो वो ओरिजिनल टिकेट जो है वो अपने आफिस में हम जमा करा दे तो वो उससे हमारा जो कले में हो पूरा सेटल हो जाता है LTC के तहट सरकारी कर्मचारियों को देश में और कुछ चुरिंदा विदेशी शहरों में आने जाने का खिराया मिलता है हलकि इस वक्त IRCTC, स्टेट टूरिजम और भारती रेल सहित सरकारी मानता प्राप्त कई ऐसे निजी टूर ऑपरेटर्स भी है जो LTC के टूर पैकेज देते हैं इसमें आने जाने के किराय के साथ साथ रुकने का खर्च भी शामिल होता है फिलाल दिल्ली से बैंगलोर का दो याथ्रियों के लिए तीन राद चार दिन का पैकेज आपको कौरीब 31 हजार रुपई में मिलेगा इस पैकेज में आने जाने का हवाई किराय भी शामिल है इसी तरह मुंबई से कोचीन के लिए 3 राथ 4 दिन का टूर पैकेज आपको करीब 41,000 रुपे में मिलेगा मुंबई से चंडिगर तक का टूर पैकेज आपको करीब 30,000 रुपे में जबकि दिल्ली से कोलम्बो का पैकेज भी प्रतिव्यक्ति करी 30,000 रुपय का है। LTC की सुधा देने के पीछे मकसद था कि सरकारी करमचारी देश के अलग-अलग सभी हिस्सों को अच्छे से देख और जान सके। इसलिए जब भी LTC का टूर चुनें तो हमेशा इसे लंबी दूरी का चुनें। प्यूश्रिवास्तव, जी बिजनस दिल्ली।